सब्सक्राइब टैग टीवी यूट्यूब चैनल और प्रेस थे नोटिफिकेशन पटन हम आयरोज कहानी सुनते हैं पाकिस्तान में हिंदू बच्चियों और सिख बच्चियों के फोर्स कन्वर्जिन टू इसलाम और उनकी फोर्स मैरिज़स के हवाले से इस सिल्सला में भारत में बहुत सरे ग्रोग काम कर रहे हैं किसी तरह से रेस्क्यू किया जाए हिंदू फैमिली उसको जो हमें स्टैट्स बताते हैं उनके मताबक जब पाकिस्तान बना था तो करीब 20% से ज्यादा हिंदू पाकिस्तान में बस्ते थे जिनमें हिंदू और सिक तो नोते और आज उनकी तदाद घटके 2% से भी कम हो गई है इसका कारण सबसे बड़ा यही है कि उनके साथ एक सुलम की ऐसी तवील दास्तान है जो खत्म होने को नहीं आ रही एक हजार हिंदूस और सिक बच्चियों को मुख्तलिफ इंटरनाशनल हुमन राइट्स की रिपोर्ट्स के मताबक साल में फोर्स कनवर्जिंज और मैरिजिज का सामना करना पड़ता है यानि एक दिन में तीन बच्चियां इस जुलम से गुजरती है ये इतनी बड़ी देश्चत गर्दी है कि जब तीन परिवार ये तो आफिशल रिपोर्ट्स हैं कि मताबिक दिन में इस जुलम से गुजरते हैं तो ये देश्चत तीन परिवारों से पहल के तीन मिलियन परिवारों तक पहुँचती है आज का बिलतकल्फ तैजिया पाकिस्तान में हिंदू और सिक बच्चियों के हوالे से जो जुलम व सित्म की दास्ताने इसको एनलाइज करेगा और अगरचे पाकिस्तान में जो क्रिस्टिन बच्चियों के साथ, क्रिस्टिन फैमिलीज के साथ जो जो जुम होता है और हता के पाकिस्तान की एहमदिया कम्यूटी और शिया कम्यूटी और हजारा कम्यूटी के साथ जो जुमों सित्म होता है वो तो अपनी जगह पर दास्तान है और ये तो religious communities हैं इनके साथ साथ जो एथरी communities हैं चाहे वो बलोच हों, महाजर हों, पश्टून हों उनके साथ जो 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 दास्ताने हैं वो अगर हम बियान करें तो रोज का एक शो बनता है लेकिन आज के शो में precisely बात कर र और फिर उसके बाद उन communities की जो आवाज गूँचती है वो अपनी जगह पर एक सवाल है हम भी पाकस्तानी हैं, इदर हमारा हकूख, हमारा इज़त, आवरू का पूरे पाकस्तान को मिलकर साथ देना चाहिए मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ी हुई है एक ऐसी हस्ती वीडियो लिंक पर राजस्तान से डॉक्टर अमेंदरा रतनू, डॉक्टर अमेंदरा रतनू बहुत बड़िया काम कर रहे हैं, भारत में राजस्तान में बैठे एक organization के तहत कोशिश कर रहे हैं, कि जितने ज्यादा परिवार चाहे वो हिंदू कम्यूटी के हों, चाहे वो सिक कम्यूटी के हों, पाकिस्तान से उनको भारत में citizenship दी जा सके, मैं खुशामदेद कहता हूँ, डॉक्टर अमेंदरा रतनू भाई का वीडियो लिंक पर, नमस्कार डॉक्टर साब जैपूर मे आप बैटे हुएं, क्या हाल है आपका? बिलकुल मज़े में हैं, आपने का वहाँ मज़े में हैं और चुके आप काम बहुत नेक कर रहे हैं, अपने काम के हवाले से हमें बताईए कि ये और्गनिजेशन आपको बनाने का ख्याल कैसे आया? मैं आज से दस साल पहले एक किसी भी मिडल क्लास आदमी की तरह अपनी रोजी रोटी कमाता था, अपनी एवरी मन्थ इंस्टॉल्मेंट देता था, बच्चों के एजुकेशन पर ध्यान देता था, वीकेंड पर थीम पार्टियां करता था, एक चिकित सक हूँ, एक सर्जन हूँ मेरा अपना स्पताल है जैपूर के अंदर, फिर मेरा एक पाकिस्तानी हिंदू डॉक्टर थे, कोई कराची से आये थे भाग करके वो, और उनसे मेरा पाला पढ़ा, तो उन्होंने जब वहां की कहानियां सुनाई, तो मैं सनातन धर्म, हिंदू धर्म के प्रती शुर तो राजस्तान के अंदर लगब देड़ से दो लाग पाकिस्तानी हिंदू शडणार थी, जो कि पिछले दस साल में आये हैं, वो रहते हैं, तो मैं उनको पैसा दे करके उनकी मदद करता था, क्योंकि पाकिस्तानी सिटिजन के साथ में इंडिन सिटिजन का काम करना प्रण यह मुझे ग्यात है कि यह पूरा जो फोर्स था इसके पीछे वो शी नरेंदर मोधी जी का था, और उन्होंने इसको अपने इलेक्शन मेनेफेस्टों में रखा कि जो मैनारिटीज यानि हिंदू, सरदार, क्रिस्चिन्ज विभाजन के समय पाकिस्तान में छूट गए हैं और वे वहाँ अपने धर्म के कारण प्रतारित हैं, उनको वहाँ पर सिक्यूट किया जाता है, तो उनका नैचूरल बर्थ राइट है कि उन्हें भारत में शरण मिले, नागरिक्ता मिले, तो जब एक मेंस्ट्रीम पॉलिटिकल पार्टी इसको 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 उठाती है, तो जिसका मतलब होता है कि हम सिर्फ इंस्ट्रूमेंट हैं डिवाइन के, हम करते नहीं है, हमसे कुछ करवाया जा रहा है, तो उसके बेसिकली तीन एमस थे हमारे कि हम पाकिस्तान से हिंदू और सिक्कों को यहाँ पर लाएंगे, हमारे यहाँ पर हिंदू समाज जो हमारा उस गरीब आदमी जो अपना ट्रीटमेंट अफोर्ट नहीं कर सकता, तो जैपुर में हमारी पूरी एक टीम है, ऑंकॉलोजिस्ट, काडियोलोजिस्ट, गैनेकॉलोजिस्ट, दर्मेटोलोजिस्ट, मैं को दी एंटी सर्जन हूँ, हम लोग फ्री मेडिकल केर उनको देते हैं, ये मुटा मुटी हमारा काम दा है, इसलिए एंटी सर्जन है, सेवा कर रही है, आपका अपना हॉस्पिटल है, आप बहुत बड़ी आ राइटर हैं, आप बहुत बड़ी आ म्यूजिशन और सिंगर हैं, हम आपका एक वीडियो भी आखर में दिखाएंगे, इसी इशू पे और उसमें जो आपके फन का कमाल है, वो तो अपनी जगापे है, लेकिन उसमें आपका एक दर्द है, आपका एक पेन है, हुमेनिटी के लिए, हुमन राइट्स की जो अब्यूसिज हो रहे हैं, उसके हवाले से, और खास दूपर जब आप राजस्तान में रहते हैं, तो र काम शुरू किया, ये प्रैक्टिकली क्या वो टाइम लाइन थी, और क्या आपको रिजल्ट शुरू में मिले इसके? इसके टाइम लाइन, 2016 में जैसे मैंने आपको निवेदिन किया, हमने इसको आरंब किया था, उसके बाद में हमारा Ministry of External Affairs में, Ministry of Foreign Affairs के अंदर हमारा काफी आना जाना हुआ, और इसमें जो राजना सिंग जी जब हो मिनिस्टर थे, पिछली सरकार में, तो उन्होंने एक नोट district collectors है, जैपुर, जोतपुर और जैसलमेर, जो की border district है, यदि इन पाकिस्तानी हिंदू refugees के papers complete हैं, तो वो ही citizenship वहीं मिल जाएगी, ये गेंचेंजर था हमारे लिए, वरना हम सब को दिल्ली के धक्के खाने पढ़ते थे, Ministry of Home Affairs में जाजा कर वहां पर लाइने appointment, आप चानते ह हैं, सरकार का जो केंदी सरकार में जाकर appointment लेना भी कितना भारी काम है, तो government ने हमारे लिए बहुत से facilities करी, and over the next five years, लगबग 10,000 पाकिस्तानी हिंदूों को नागरिक का मिल चुकी है, जिसमें 2000 हमारे संस्ता के माध्यम से मिली हैं, और एक जो काम government ने किया, वो था, हमारी बहुत लॉंग पेंडिंग एक डिमांड थी कि जो पाकिस्तानी हिंदू refugees भारत में आ चुके हैं, उन्हें bank account, उन्हें driving license, और थोड़ी बहुत 200 square feet के आसकास private property, इस तरह से उन भुलाए होए लोगों को main Hindu society, main Indian society में integrate किया गया, और मुझे ये report करते हुए बहुत विनमरता से मैं ये बात कह सकता हूँ कि पिछले पाक साल में हमने अपनी संस्ता के माध्यम से लगबख 10,000 हिंदूओं को, सरदारों को और हिंदूओं को निकालने में सफलता प्राक्त की है, तो इस मद भारत में ये जो आपकी कोश्चों से 10,000 सेख और हिंदू ब्रादरी के लोग आ चुके हैं, उनकी सिचुएशन क्या है सैटल्मेंट के हवाले से और उनकी जिन्दगी कैसी है वहाँ पे? स्वर्ग के झैजी है जो जिस तरह की तकलीफह वो दूश्चों से आये थे, तो पहली बात है यह जो किसी को अपनी बीटी अपनी आुलाइद को खोने का डर नहीं है, किसी को यह द्र्नी है कि उसका घर हए उसका बिसन्स है उसकी गुम्ठी उसका थेला है वो जला दिया जाएगा, just because वो हिंडू है, यह सरदार है, तो the level of security that these people feel in India is amazing, उनकी आँखों में जहलगता है, वो डर और और वो रिलीफ जब यहां आजाते हैं, और हमारे हिंदू समाज में कुछ caste calculus है, caste system है, जिसको leftist ने बड़ा बदनाम किया हुआ है, लेकिन उस पर कभी और चर्चा कर सकते हैं, लेकिन मेरे विचार के caste system हमारी बहुत बड़ी ताकत है, उदारन के लिए, for example, हम मेगवाल आता है, सवदन, पंजाब, पाकिस्तान, रह माजिस्तान में रहती है, तो हम उस मेगवाल को उस community को direct कर देते हैं, कोई भील आता है, तो भीलों के पास चला जाता है, कोई ब्रहमन आता है, तो पुषकर्णा ब्रहमनों के चला जाता है, तो as a society, हम यहां आने वाले हिंदू सरुदानों की रोजी रोटी के व्यवस्ता नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ एक इंटरफेस हैं उनके और Government of India के बीच में, आप ये बताइए कि जो वहां पे आते हैं, हिंदू, सिख बरादरी के लोग, वो अपनी दास्ताने क्या सुनाते हैं, हमारे पस कुछ वीडियो क्लिप्स भी हैं, हम बीच में वो भी दिखाएंग लेकिन पहले मैं आपकी जुबानी सुनना चाहता हूँ, कि उनको जो मुश्कलात वहां पे होती थी, उसकी वो क्या दास्तान पेश करते हैं। चुपाते हुए बीचता है, अपनी बच्चियों को समाज से चुपाते हुए बीचता है, स्कूल में नहीं बेज सकते क्योंकि उठाली जाएगी, हिंदू होना एक अलंग है, अपने त्योहार वो नहीं मना सकते, तो क्या कहानी सुनाओं पाहिर भाई आपको, रोक रोके आसु सुख चुके हैं मेरे तो, आप कहते हैं कि ये कहानिया सुनाना कितना मुश्किल है और आप क्या क्या कहानिया सुनाएं, तो मैं आपको कुछ वीडियो क्लिप्स आपको भी और वियूर्स को भी दिखाता हूँ, उन पिसे हुए लोगों के, कि उनके क्या वहां पर ग अध्याचार है, बहुत बीटिवें पर अत्याचार है, और खास कर सिख्खों की तो बहुत दुर्दशा बहुत खराब रहा है, क्योंकि सर्व मुसल्मान कटरपनती हैं, और सिख्खों और हिंदुओं को बहुत मतलब उसे नीच से दिखते हैं, तो हम तो यहां पर सुनते हैं कि जो खालिस्तान की जो समर्तक हो कहते हैं कि मुसल्मानों को सर्दार तो बड़ा प्रेम है आपस में, और सब मिलके हम साथ रहेंगे, तो आपका उस पारे में कुछ विचार है, तो हमारे हालत यहां देख लो, हमारी यहां हालत हो रही है, पिछले 10-11 साल से यहां हम है हैं और ऐसे कितने सर्दार महां से निकले हैं और हिंदू निकले हैं महां से आपके इलाके से सर बहुत निकले हैं तकरीबन चार-पांच जार के करीब निकले हैं और अभी भी निकल रहे हैं जिन दिन को वीजा मिल रही है वीजा वो निकल रहे हैं तो यहां पर कौन मदद कर रहा है तो हमारी इंदू सरदार हैं जो बंदे अहां हैं क्या है विजव कि नाम किया हैं अच्छा आप कहां से आएं हैं सिंध रबाद से पाकिस्तान से आप पाकिस्तान संदुर्ण रबाब तो आप वापस पाकिस्तान क्यों है तो आप आपज के लिए निया तो आम कैसे जाएगी क्या मतलब इस बात का दरू का माननी जीने का दिकार नहीं के जीने का जीने का अब बनाते हैं हमारा धरम हमारे स्वेस्ट करवाँ हैं गाएं खिलाते हैं हम tutaj हम इसे कैसी जिंदीगी do हम ब大ना भागवान भरोसे भी निया हिंदू राम भरोसे हैं जो पांपर यह पक्की बात है कोई वापस नहीं जाएगा जो वह कह रहे हमें वीजा मिल जाए हम आज के आज सब निकल जाए उनकी यही सब आपको अगर अबसर दिया जाए तो 25 लाग रुपे दे दें हम आप तो वापस चले जाओंगे नहीं नहीं तो यह जीवन मिल गया वह तो जीव जाए मेरा हैंगे वो जो रूटे अची मिलेगे डाट साब आपने भी और मैंने भी और व्यूर्ज ने भी यह वीडियो क्लिप्स देखे होंगे लेकिन जब भी हम देखते हैं तो वो जैसे कहते हैं के दिल खून के आंसूर होता है वाली कैफियत होती है तो अब यह कैफि होते हैं बहुत सारे के इस में मुस्लिम का नाम नहीं है और इसको एक पुलिटिकल कार्ड बना के ना सिर्फ आपोजिशन पार्टी बलके एक्स्ट्रीम लेफ्ट के लोग और यहां पर भी जो मीडिया है वेस्ट में भी वो भी इसको उचालता है मुसलिम के खलाफ तो एक दे दें अगर वो दे दे दें तो फिर पाकिस्तन बना ही क्यों था ठीक है तो इस सारी सूरते हाल में जो सी ए के प्रोटेस करने वाले लोग हैं अभी तो खैर करोना की वज़ा से वो प्रोटेस खतम हो गए लेकर अब फिर आवाज उट रही है कि जैसे ही करोना पर तो यह कैसे आपको लगता है आने वाले दिनों में जैसे कोविट से पपंदियां उठेंगी तो फिर यह सी एकी बात होगी तो आपकी जो एफर्ट्स हैं आपको कैसा फील होगा यह कि एक स्टाटेस्टिक देता हूं आपको यह कोई मेरे जैसा को रैविड हिंदू या आपके जैसा कोई जो जो है ना लिब्रल जो अपने आपको धरती से जोड़ा हुआ हिंदू मानता है पाकिस्तान का जन्म होते हुए भी हम लोगों का ड़कुमेंट नहीं यह यूरोप हजार बच्चियां माइनॉरिटीज की प्रती वर्ष पाकिस्तान में उठ रहे हैं एक मिंस थ्री हिंदू सिख और क्रिश्चिन गर्ल चाइल्ड है इस पिक्ट एवरी सिंगल डे अब मैं तो साहब बिल्कुल कटर हिंदू हूँ तो मैं कर्म के सिध्धान्त को बहुत अकाटे रूप से मानता हूँ जो समाज अपनी अबोध बच्चियों के साथ सेक्श्वल वाइलेशन करता है उसको आठवान नरत भी नसीब नहीं होता था उसकी तो बड़ी और वो इसी संसार में उसकी दूरदशा होगी वो शायद एमद फराज ने लिखा है ना कि मैं आज जब में हूँ तो खुश्गुमान नहो चराग सब के बुजेंगे हवा किसी की नहीं जो आज हिंदू बच्ची उठी है जो सर्दार बच्ची जो ग्रंथी नंकाना साहब की जो जस्वीन कौर जिसको आईशा बना दिया गया इन इन पापों का फल पूरी मानवता को बुगतना पड़ेगा ताहिर भाई करोना तो कुछ भी नहीं है इससे बड़े-बड़े संकट हम पर आएंगे अगर हम अपनी बच्चियों की इसी तरह से सेक्शुली उनको मॉलेस्ट करके उनको वाइलेट करते रहें आपको बात बताओं सनातन धर्म में महाभारत एक बहुत बड़ा एक हमारा घ्रंथ है वह आपका भी है मैं तो मैं कैसे कहूं आपका भी है वो उसमें एक प्रसंग आता है जहां पांडवों की पत्नी द्रौपदी का चीर हरण होता है वो कोई एक सिच्वेशन ऐसी बनती है कि उसके कपड़े उतारे जाएंगे उसका अपमान करने के लिए तब भगवान कृष्ण आके उसकी रक्षा करते हैं उस इस्त्री की और उसको साड़ी खतम नहीं होने देते हैं वगरा वगरा लेकिन वहां एक बात कृष्ण बोलते है जो समाज अपनी इस्त्रीयों को नगन करने का प्रियास कर सकता है मैं शपत लेता हूँ कि मैं उस समाज को समाप्त कर दोगा अगर भगवान कृष्ण चाहते हैं तो महा बारत का युद नहीं होता लेकिन उन्होंने एक स्त्री के अपमान पर पूरी मानवता को नश्ट कर दिया टीन बचियां रोज उठ रही हैं हम कैसे संस लेते हैं हम कैसे मुवीज देख तिर रोगना पड़ेगा डक्यसाब यह तो तीन बचियां रोज उठने का जो स्टैट है वह तो आफिशल है reported है, मुझे ये डर है कि जो incidences unreported हैं, वो इन से कहीं ज्यादा है, आपको ऐसा feel होता है? Definitely, क्योंकि हम जब भी प्रयास करते हैं, FIR की copy लेने का, या court के judgments वहां से मंगवाने का, तो ज़्यादा तर जगे हमारे पास में ऐसा कुछ मिलता नहीं है, ये European Union की Parliament की ही रिपोर्ट आईए, बस एक जो की तोगे एक official document है हमारे पास कहने के लिए, अदरवाइस वहां अंदरूनी सिंद में बिचारे बड़े रों के गुलाम बने हुए हिंदू के साथ क्या हो रहा होगा, वो आपर में कल्प नहीं कर सकते हैं, अच्छा ये बताईए कि इस वक्त एक मोहतात अंदाजे के मताबिक, एक rough estimate के मताबिक, राजस्तान में और इसके इलावा भारत में क्या नंबर होगा जो पाकिस्तान से आने वाले हिंदू और सिक्खों की settlement के हवाले से हुआले से जो को सिक्खों का आनना का जो movement है वो कोई one time event नहीं है, वो सब्सक्त से चलता ही जा रहा है वो कभी-कभी गती पकड़ जाता है जैसे 71 के वार के टाइम पकड़ गया था या बाबरी मस्जिद का विद्वन्स जब यहां हुआ था तब पकड़ गया था दो लाख लोग विस्तापिज हिंदू जो है वो राजिस्तान में रहते हैं और इसमें जो citizenship amendment act के अंदर जो cover होंगे उनकी संख्या लगबग 31,000 है जिनको जब लागू हो जाएगा तो 31,000 लोगों को लागरिक्ता मिल जाएगी तो मुझे याद है कि दिली में मैं एक बस्ती में गया जहां पर पाकिस्तानी हिंदू सैटल है उस बस्ती का कोई बहुत अच्छा हाल नहीं था तो मुझे किसी नहीं नहीं कहा कि इस बस्ती में अगर ये इतना बुरा हाल है तो फिर पाकिस्तान से हिंदू और सिक्छों को लेकर जाने की जरूरत क्या है तो मैंने उस बस्तान किसी को जवाब दिया को लेफ्ट के लोग थे भारत में तो मैंने उन से का भाया बात ये है कि इनकी जो हालत पाकिस्तान में थी इनकी बेटियों को उठाया जाता था तो यहां पर इनको वो सेफटी है बारत एक बड़ा मुलक है वन पॉइंट थी बिलियन लोगों का वो हर एक शक्स की जो जो होती है बहुत ही वेल आफ लाइफ की गरंटी तो नहीं देता वो चैलिंजिंग समाज है वो तो अमरीका भी चैलिंजिंग समाज है तो भारत यह कहता है कि हम आपको सेफटी दे रहे हैं अब आप आगे बढ़िये जिंदगी में अपना जो है पूरे का पूरा हिसा डाली और हिसा लीजिए मैंने उस वक्त कुछ हिंदू दोस्तों से बात भी की जो वहां पे थे उनकी हालत एकनॉमिकली सोशली को बहुत अची नहीं देखती थी लेकिन उन्हों ने एक बात कही और वो बात मेरे एक और जो पसंदीदा वलागर है उनके भी है वलाग पे वो एक फ़नी सा नाम है ब बात की तो सब सब हिंदू बहनों और भाहियों ने वहां पे एक बात कही के हम इतने खुश हैं इस हालत में भी भारत में तो वो जाहर है कोई भी समाज होगा डॉक सब अमरीका हो कैनिडा हो यॉरप हो भारत हो आपको हर तरह की कलास मिलेगी और लाइफ इसी का नाम है तो लेकिन वो जो एक तरह से ये जो एक्स्ट्रीम लेफ्ट के लोग और या जो अपोजिशन के लोग अपनी फेस सेविंग करते हैं कि जी आप कितना शोर्ट सी है के डाल ले रहे हैं हर जो है सोल को तो आप वो परवाइड कर नी सकते हैं तो मैंने तो जवाब दिया आप इस वो थोड़ा सा एक्ट्रॉसिटी वल्चर टॉरिजम टाइप जगे बन गई है वो कि वहाँ पर जो भी आता है उसको उन तीन बस्तियों में घुमाया जाता है तो वो बिचारे तोड़े से इतने महार लेफ्टिस भी पहुंचे हुए हैं उनको help करने के लिए लेफ्टिस करते हैं वहां पर लेकिन आप जैपूर आएं आप जैपूर में 10,000 शर्णार्थी रहते हैं जोद्पूर में 40,000 रहते हैं एक भी वापस जाने को तयार नहीं है और मेरी जो सूचना है वो यह कि यदि आज बॉर्डर्स खोल दिये जाएं तो एक और हिंदू एक भी सर्द आपने बड़ी एहम बात की के अगर बॉर्डर खोल दिये जाएं तो वहां एक भी हिंदू और सिख नहीं रहेगा वो सब इदर आ जाएंगे लेकिन एक एजंड़ा भी है वहां की इस्टैबलिश्मेंट का के एक जो टाइनी परसेंटेज आफ जो सिख हैं वो वहां पे और कुछ यहां से भी और खासरों पर कैनिडा और अमरीका में बसने वाले कुछ सिख भी फील करते हैं कि जैसे पाकिस्तान उनके लिए कोई हैवन हो सकता है यह सोचे बगार कि वो कंट्री उनका हुआ करता था आज उसमें उनके अपने लोगों को मार दिया जाता है तो वो जो एक खालस्तानी या सो काल्ड सेपर्टिस्ट एजंडे वाले लोग हैं जो के अब आटे में नमक के बराबर भी नहीं रहे और उनकी अब को से भी नहीं रही मगर वो यह प्रापगेंडा करते हैं आप उनको क्या कहना चाहेंगे शर्म सेन को डूब के मर जाना चाहिए क्योंकि देखें फैक्ट्स डॉंट लाए राइट वी डूटाई नहीं गई है तो आप किस खालस्तान के नेरेटिव की बात कर रहे हैं मतलब citizenship amendment act की बात जो आपकी वह दूरी रह गई थी उस समय मेरे लिए काहिर भाई एक बहुत दुखत चैप्टर था मेरे जीवन का citizenship amendment act का जिस तरह सरदारों की लीडर्शिप भारत में और हिंदूों ने जिस तरह से citizenship amendment का विरोध किया और इसी लिए मैं मैं कुद अब मैं बिल्कुल determined हूँ कि मैं इसको नई level पर लेके जाओंगा जो भी मेरा सामर्त है मैं कोई बहुत बड़ा आदमी नहीं हूँ लेकिन अब अब हम भी घोड़े खोलके आएंगे यानि हम इतने सालों से चुप चाप इन हिंदूों को सरदारों को वहां से निकालके यहां पर बसा रहते हैं और इनकी नागरिकता एक legitimate demand है जो बिचारा पाकिस्तान से यहां पर आता है उसकी उसका dilemma देखिए उसकी दूविधा देखिए वहां पर वो काकिर है यहां पर पाकिस्तानी है ना उसको मकान के रहे पर मिलता है ना उसको को जॉब पर रखता है अब हम जैसे लोग गिने चुन्ने यहां पर प्रयास करते हैं कि उसको कुछ मिले लेकिन as a society जब economic issues में conflict आता है तो जैसे कब करोना के संकट में एकदम से हमारे हैं खुदकियां जो हमारा विशेश तबका है जो विचारा बड़ा परिशान है उसमें हम यह 40-50 लाग हिंदूओं को कैसे absorb करेंगे लेकिन यहां की अकाली leadership कहती है कि citizenship amendment के अंदर मुसल्मानों को include किया जाए जाए जानी आप लोग अपना कोई पूरोपक्ष अपनी को research करते हैं आपको कोई इमानदारी बची है कोई moral कोई capital बचा है या बिल्कुल bankrupt हो चुके है दक समय मैं यहां पर एक बार फिर शामल करता हूँ जब वो कहते हैं कि मुसल्मानों को भी उसमें शामल किया जाए तो सवाल यह होता है कि कौन से मुसल्मान जो भारत के मुसल्मान है वो तो established बारती है उसमें तो कोई दूसरी बात नहीं है अगर पाकिस्तान के मुसल्मान दिरनों को उसमें शामल करना है तो फिर केह दें कि बार्डर ख़तम है यह बार्डर नहीं है आ जाएं और बस ख़तम है फिर पाकिस्तान की कहानी आजाएं बारत में शामुल हो जाएं तो फिर ये बात क्या इनको समझ क्यों नहीं आती ये विरोध करने वालों को intellectual dishonesty and moral bankruptcy क्योंकि आपके liberalism की कीमत कोई सिंद में अंदरूनी पांच साल की बच्ची चुका रही है आपका तो कुछ नहीं बिगड़ा है जो बॉर्डर पे विचारा कश्मीर में हिंदुस्तानी आर्मी का आदमी मरा आपको डिफेंड करते हुए ताकि आप अपने एर कंडिशन में रहके दिखाए ना बता लगे का कि liberalism का अवसर फ्लिवर क्या होता है वो जो लिबरल्स हैं वो बार्डर पे तो नहीं जाना चाहते वो बार्डर के उस पार जाना चाहते हैं तो जाएं मैं पैसे दूँँ है उनको जाएं नहीं वो तो खेर वहाँ पर रहने के लिए न अब ख़तन हो गया सर इंटर्नेट ने सब कुछ बदल दिया है अब ये बाइमानी बदमाशी नहीं चलेगी एक में ब्रीफली आपको एकादे मिनिट में समझा दूँ कि अच्छली हिंदू और सरदारों की तरफ से ऐसा हो क्यो रहा है हो इसली रहा है क्योंकि हम हिंदू सरदार पिछले 1400 साल से इसलामिक आकरमन से लड़ते आ रहे हैं और उसमें मैं हम नहीं हूं आप भी है जो माइंड सेट है टोटेलिटेरियनिज्म का 1400 साल से जब से मुहमद बिन कासिम ने राजा दाहिल को धोके से मारा था तब से लेके अब तक ये रुका ही नहीं है सिलसला एक सिविलाइजेशनल ठकान हिंदूओं को आ गई है कितना लड़ेंगे हम एक तो वो है दूसरा पिछले 70 साल में जो यह जो नहरूवियन सोशिलिज्म है इन्हों ने जो जूट हमारे ब्लड में हमारी बॉन्स में डाल दिया है उसका परिणाम अब आप देख रहे हैं कि हिंदूस और सरदार की जो पुरी लीडर्शिप है वो वर्टिकली डिवाइड़ेड है इसको अगर अगर मेडिकली सोच भी इन आसो से देप्र इसके जो गट इंस्टिंक्ट है वो तो यह कि नहीं आर इस तरह से यह बदमाशी तो नहीं चलता कि लेकिन जो पढ़ा है और जो इंडॉक्ट्रिनेशन हुआ है नहिरूवीन सोचिलिजम का वो कहता है कि नहीं नहीं सब ऐसे नहीं है नहीं सब धर्म एक जैसे ही तो होते हैं कुछी धर्म में ऐसे थोड़ी सिखाया जाता है जो एक जो मेट्रिक्स है जिसके अंदर वो अपने चित्त को भरमाए रखते हैं लेकिन इंटरनेट ने वो सब कुछ बदल दिया है अब सच हर चौराहे से बोला जा रहा है तो अब हम इसको दूसरी लेवल पर लेके जाएंगे विदिन नेक्स सिक्स मन्स आप देखेंगे कि हम दुनिया की सब एमबसी के अंदर पूरी ये नेरेटिव जो है पाकिस्तानी हिंदू सरदारों क्रिस्चन्स का वो सब तक पहुँचे जाएंगे उसमें आप जैसे भल बस मजबूर हिंदू या सिक्ष Bچी है पाकिसान में जिसके साथ जलम हो रहा है उसके पेरेंट्स नहीं ही लग रहा आप जैसे struggling class के या मेरे जैसे struggling class के लोग जब सच को सामने लाते हैं तो आपने कहा कि आप इनकी कहानी कोई ज्यादा नहीं चलेगी लेकिन जो ground reality है वो ये है कि इनके पास resources हैं ये बड़े बड़े western interest वाले groups चाहे वो भारत के अंदर हो चाहे भारत से बाहर हो उनके साथ ये जुड़े हुए हैं तो क्या आपको असान लगता है कि इनको mirror दिखा सकेंगे इनको true sense में expose कर सकेंगे जबकि इनका एक बहुत बड़ा माफिया है ये बहुत बड़े racket में है ये challenge आपको कैसे लगता है कि मुझे नहीं लगता कि हमको इनको engage करना है इनको mirror दिखाने से हमें क्या लाव होगा इनकी जिन्दगी बरगी देखिए ये बड़े entrenched interests हैं ये beneficiaries हैं इस mafia system के तो ये इनको mirror दिखाने से ये थोड़ी बदलने वाले हमारा target है दो हमें दो काम करने है हमारे जैसे लोगों को संगठित होना है जो कि internet के कारण बहुत सरल हो गया और दूसरा जो fence sitting बंदा है जो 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 neutral है उसको हमें बताना है कि सच ये है और अगर आप कोई stand नहीं लेते हैं तो ये होगा इसमें हमारे राष्टर कभी थे रामधारी सिंग दिनकर उनकी दो लाइने बड़ी सुंदर है समर शेष है समर कहते हैं लड़ाई को नहीं पाप का भागी केवल व्याज यानि जो चुड़िया को हच्चा करता है जो हच्चार होता है यानि अकेला वो पापी नहीं है तटस्त कहते हैं जो लोग neutral रहते हैं उनकों तो उनके लिए रामधारी सिंग दिनकर कहते हैं कि जो तटस्त हैं समय लिखेगा उनका भी अपराद है निट्रालिटी अब आप्शन नहीं रहेगा और इस इस दिशा में जो इनकी हरकते हैं वो खुद इनको एक्स्पोज कर रही है जैसे कि आपको अगर स्मरण हो आप तो बहुत तो उसी ताइम के हैं जब हम जवान रहे होंगे जब तालिबान का राज्य आया था अफगानिस्तान में और उन्हों ने महां पर म्यूजिक बेंड कर दिया था यानि अब तो अब एक स्टैंड लेना पड़ेगा कि क्या हम पूरी हुमैनिटी को उस तरफ ले जाना चाहते हैं जहां हमारी जो क्रियेटिविटी है डान्स म्यूजिक लिट्रिचर पोईट्री उस सब को बली चड़ाके एक सड़ा गला मोनोथिस्टिक एक फॉसिलाइज्ड एक समाज हो यह समय आ गया है कि जो फ्रीडम को और जो लिब्रिल जो एक्टिल लिब्रेटेड लोग हैं वो दे वांट टू रेज द फ्लैग और टेक अस्टैंड कि जो मनुश्चता है वो किसी की गुलामी स्विकार नहीं करेगी आपका वर्जन ऑफ गॉड आप मुबारक हो लेकिन आप उसे मेरे पे नथ हो पर इस वक्त जो सूरते हाल है पाकिस्तान में सिख और हिंदू परिवारों की कहानिया हर रोज जनम ले रही है ओफिशली जो स्टैट है वो ये बताते हैं तीन जो इंसिडेंट्स हैं फोर्स कंवर्जन के और मैरिजस के वो तो ओफिशल हैं पाकिसान में दिन के अनोफिशल कितने हैं वो हैं क्या है तो इस वक्त आप और आपके साथ ही आपकी ऑगनिजेशन बहुत ही री सेंडली क्य कर रही है और आगे आपके क्या प्लांज हैं? पर्टिकुलर मर्डर, पर्टिकुलर किड्नैपिंग को एंडॉर्स कर पाते हैं उसको डॉक्यमेंट कर पाते हैं तो वो हमने इंडिया की लेवल पे किया था तभी सिटिजन्शिप अमेंडमेंट्मेंट एक एक रियालिटी बना था वहना यहां भी बहुत विरोध था CAA क तो उस चीज़ को अब हमें इंटरनाशनली वेस्टरन वर्ल्ड के सामने और जो सिविलाइज़ वर्ल्ड उसको बताना पड़ेगा वो डॉक्यमेंट लेके जाएंगे मैं मेरा जो निजी एक मेरा जो सपना है कई सालों से सोच रहा था लेकिन आप्टर सिटिजन्शिप अ एक हुआ हिंद्व पाकिस्तानी सरदारों को लेके हम लोग दुनिया की हर कैपिटल में प्रेस कांफरेंश करें उनके मुंग से उनकी कहाणी सुने Shapai कोई मेरे जैसा कोई NGO नहीं कोई activist नहीं बोलेगा, कोई human right activist नहीं, right from the horse's mouth जिसे कहते है, क्यों होता क्या है कि जब हम कोई document शेयर करते हैं, हम कोई article शेयर करते हैं, तो उसको लिए leftist ecosystem discredit कर देता है, यह तो होता है नहीं, यह तो आप जूड बोलना पलाना, इंदुस्तान में भी तो होता है, पलाना, द इतर है मेरे, आप से मुझे सहाइधा पिक्षित है इसके अंदर, कि उनको हम platform दे, उनके मुझे उनकी कहानी सुने, कौन अपना घर चोड़के भागता है, कौन अपनी यादे चोड़के, अपनी जमीन, अपनी स्मृती, अपने bank account, अपना गहना, अपनी गाड़ी, अपनी भयानक कुछ चल रहा है इन लोगों के साथ, जिसको हमें दुनिया को सुनाना है, बताना है. डॉर्सप, आपने कहा के दो जो पाकिस्तानी सिख और दो पाकिस्तानी हिंदूों को लेकर आप दुनिया भर में जाना चाते हैं, इनकी फिजिकल कहानियां दुनिया को सुनाना चाते हैं, मैं आपको बताऊँ, अमरीका, कैनिडा और यॉरप में पाकिस्तानी हिंदू और सिक बरादी के कई लोग रहते हैं, वो ये कहानिया और लेडी बताते हैं, लेकिन दुख की बात ये है, कि कोई उनको फिर भी, उनको मानता उनकी कहानियों को, मगर वो ये नहीं कहते कोई बहुत बड़ा दुख हो रहा है, ये एक बहुत बड़ा चैलेंज है इस वक्त हुमेनिटी को कि दुनिया इस वक्त इतनी ज्यादा अपनी अपनी पुलिटिकल लाइन स्टो कर रही हैं कि सच सुनने के बावजूद वो वही के वही रहते हैं आपने कहा कि CAA के खलाफ इतना जहरीला प्रापगेंडा हुआ मैं यह कह रहा हूँ यहां कैनिडा में तो अभी पांच दिन पहले एक वेबिनार हुआ CAA के खलाफ और वो बड़ी और्गनाजेशन भी किया है यहां कैनिडा में दो हफते पहले कैनिडा के एक मेंबर पार्लिमेंटेरियन ने भारत के खलाफ एक पेटीशन दायर की है यह का जाहे कोशिश करते रहें सच बताने की लेकिन जिनकी जो पुलिटिकल आइडियालोजी है वो उसी की लाइन टो करते हैं अपने वेस्टेड इंटरस्ट के लिए अपने वोट बैंक्स के लिए तो इस सारी सूरते आलमे आखर में यह जानना चाहूंगा कि यह तो रियालिटी है फिर आप और में क्या सोचेगे मुझे आपके और मेरे पुरशार्थ पर यानि एफर्ट्स पर इतना भरोसा नहीं है जितना इनकी जहालत और मुर्खता के उपर भरोसा है अब इसी वर्ल्ड केनाट टर्न अब आए तो इस ब्लेटेंट जैनोसाइड हैं राइट इन फ्रंट अफ देर नोजस ठीक है अभी कोरोना का संकत है कुछ एकोनामिक इशू हो सकते हैं लेकिन जैसे जैसे क्रिटिकल मास हिंदूों का सरदारों का और आप जैसे लिबरल द दुनिया हस्ती थी मेरे उपर मेरा परिवार भी हसता था या यह क्या इशू लेकर बेढ़ गयो पाकिस्तान में हिंदू है भी कौन हिंदू क्यों अपनी इत्रियापादी क्यों लाना चाहते हो हर तरह का एक जो भी एक तर्क ताव लॉजिक था वो को देते थे मेरी कलपना के विरुदधा ताहिर भाई कि किसी दिन सिटिजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट भी आएगा आज जो आप और मैं बैट कर इतनी दूर ये बात कर रहे हैं ये हमारी जीत है सिटिजन्शिप अमेंडमेंट एक्ट आगया हमारे जो वचार थे उनकी एक तरह से जीत भी हुई लेकिन ये भी तो एक रियालिटी है कि उसके खलाफ यो उसको इस तरह इस्तमाल किया गया कि भारत सरकार के लिए बहुत दिक्ट हो गई और फिर से वो इस्तमाल होगा तो मैं बिलकुल आखर में ही जानना चाहूंगा कि उससे क्या कितना फर्क पड़ेगा भारत को जितना प्रापगेंडा उसके खलाफ हो रहा है क्योंकि ये काम भारत सरकार का नहीं है सर की वो निरेटिव की लड़ाई लड़े लड़े लेटिव का लड़ाई हिंदू लीडर्शिप को लड़नी थी और वो हमारा फेलियर है अब लेकिन हिंदू लीडर्शिप नहीं लड़ रही है अब लेकिन हिंदू लीडर्शिप बिल्कुल रिजुविनेटेड है यह मैं आपको एक गुड न्यूस दे दूँ ठीक है अच्छी बात है कि हम यह काम करेंगे ऑस्टेलिया नियूजिलेंड कैनेडा यूएस यूरोपन यूनियन सब जगह पर हम इस प्रोजेक्ट को लेके जाएंगे अपनी बात सुनाएंगे और अल्टिमेटली देखिए सहाब क्लैश ऑफ सिविलाजेशन है सब बैताओं का संगर्श है स्वतंतरता और गुलामी के बीच की लड़ाई है आखर में ये बताईए कि जो आज की हम बात्चीत में कोई बात मिस कर रहे हैं और आप उसको शामल करना चाहें क्योंकि आपके साथ हम बात्चीत करते रहेंगे इस काउस पे इस बहुत बढ़िया ये काउस है और बिलकुल आखर में तो मैं आपका वीडियो प्लेयर करूँगा लेकि उससे पहले मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या कोई आप बात इसमें एड़ करना चाहते है मैं हाँ मिलकुल ताहर भाई एक बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि जो गाव का हिंदू है जो गाव में बसने वाला और सत हिंदुस्तानी है इस पूरे इंडियन सबकॉंटिनेंट उप महाद्वीब के अंदर वो अभी भी धरती से जुड़ा हूआ है उसकी घ्रना और उसको आप इसनी आसानी से बेवकूप बना नहीं सकते तो जितना अत्याचार हिंदूओं सर्दारों पर होता जाएगा उतना रेजिस्टेंस यहाँ पर हिंदू सोसाइटी में भी बनता जाएगा अगर कोई इस गलत्विमी में जी रहा है कि गजवा हिंद करके वो हिंदूओं को बनिया या ब्राम्मान या कास्ट में डिवाइड करके खतम कर देगा तो मैं बता देता हूं कि इस इंट फॉर रियल शॉक जो मार्शल कमिनिटीज हैं हिंदूओं की राजपूत हैं उस सब भी आर ओल प्रिपेर्ड मैं यह नहीं कह रहा हूं कि ऐसा डॉक्टर मुझे शुभा भी नहीं देती है शायदे बात करना लेकिन अब बच्चिया उठ रही हैं गर्दने कट रही हैं तो आई रॉन नो मतलब चाटा सो साल लड़ें सब अगले चाटा सो साल की लड़ाई के लिए भी तैयार हैं अब मैं उस वीडियो की तरफ आता हूं वैसे तो आपके बहुत खुबसुरत बज़न घजल लोग यूट्यूब पे जाके देख सकते हैं सुन सकते हैं आपने बात चीट में जिस तरह के खुबसुरत शेयर कोट किये अहमत फरास तक का शेयर कोट किया इससे हमारे व्यूज को अंदाजा होता है कि आप किस तरह लिटरेचर गाई की आर्ट के साथ जोड़े हुए हैं बड़ा ही खुबसुरत वीडियो आपने बनाया मैं आपकी कर्टिसी आपके शुक्रिये के साथ वो शेयर करता हूं इस वीडियो की कुछ कहानी इस दर्द बरे नगमे की कुछ कहानी सुनाईए अगरचे अभी लोग देखेंगे इस बातचीत के बाद उनको आइडिया होगा कि ये नगमा और इसके साथ क्या डॉक्मेंटरी जुड़ी हुई है वो तो अपनी जगा पर लोग देखेंगे ही मगर आपकी जबानी भी हम जानना चाहते हैं कि इसके पीछे दर्द जो है वो कहा है मेरे पास एक पाकिस्तान से हिंदू डॉक्तर आये थे आज से पांच साल पहले और मुझे वो दिन याद है वो मेरी मेरी चिता तक में लेके जाओंगा ऐसी इतनी डीप एक मेमरी है मेरे लिए वो आठ नौ लाक रुपे मेहने वो दौनो पती पत्नी कमाते थे पाकिस्तान में हैदराबाद में ओवर नाइट वो वहां से भागे अपने तीन बच्चों को ले करके क्योंकि उन्हें खबर मिली थी कि लोकल मदरसे में ये निर्णे ले लिया गया कि उनकी बच्ची को उठा लिया जाएगा एक आटो रिक्षा में वो चाता लेके आदा भीगा हुआ आदमी और वो महिला आधी उसकी सलवार भीगी हुई वो जो अपमान जो इंसल्ट का भाव उस वक्त उनके चहरे पे था तो वो काफी मुझे तोड़ गया अंदर से और मैंने एक पाकिस्तानी हिंदू बाप की दृष्टी से कुछ लाइने लिखी प्राणों का बंधन, हिर्दे का सबंधन तो वो चीज लेकिन मेरे लिए बड़ी परसनल थी यानि उसको मैं बिलकुल एक फादर की तरह मैं उसको अपने दिल में रखता था कभी किसी मित्र ने कहा तो उसको सुना दी मैं उसको पॉब्लिसिटी नहीं करता था अब जब ये सिटिसेंशिप अबंधमेंट में ने का मैंने विरोध देखा इस तरह का बद्दा विरोध तो मुझे मा सरस्वती की प्रिणा हुई कि मैं इसको राग रागेश्वरी में मैंने कंपोस किया और फिर इसको मैंने गाया, रिकॉर्ड किया, वीडियो बनाया, जो अच्छा लगा है लोगों को पर ये गीत नहीं है ताहिर भाई, ये मेरे हिरे के छाले है कोई समाज, कोई समाज नहीं जिन्दा बचेगा अपनी बच्चियों के साथ ये करके आप, आप किसी मर्द को मार डाले, मेरे को उससे कोई तकलीफ नहीं है, आप उसको मौका दें, you know, man to man एक होता है man to man एक world होता है, जिसकी बाजी लगी वो जीट जाएगा बट एक, बट female, feminine जो है, वो, वो परमात्मा का एक वरदान है humanity को और वो life का source है, आप उसको नहीं कुचल सकते हैं, तो देखते हैं, कहां जाके रुकता है ये, अन्दापन बहुत शुक्रिया, डॉक्टर अमेंदरा रत्म भाई, आपने दर्द के गीत भी छेड़े, दर्द की बातें भी शेयर की, और उस अजम को भी बताया कि उस अजम के तहट आप अपने उस जजबे को सलामत रखेंगे, उस struggle को जारी रखेंगे, और यही मेरा ख्याल है, हम देखना चाहते हैं, और आपके लिए बहुत बहुत हमारी best wishes, मेरा ख्याल है कि हुमेनिटी से प्यार करने वाले सबी लोग आपके इस जजबे के साथ रहेंगे, बहुत बहुत शुक्री आज समय देने का, आपने बहुत अच्छी बाते की, आपने इतने प्रेम से मेरी बात सुनी ताहिर भाई, मैंने किसी सीमा का उलनगन किया हो, कोई लाइन की हो तो मैं ख्यामा मागदा हूँ, अरे नहीं नहीं, आपने तो दिल से सारी ब मेरा ख्याल है, हुमन राइट्स के लिए जो आप काम कर रहे हैं, वो काबले कदर है, बहुत बहुत शुक्री आपका, आपने बात्ची सुनी, डॉक्टर अमिंदरा रतनो भाई की, ये वो बात्चीत है, जो आपको मुझे रोज सुननी चाहिए, ताके हम इस जलम के सके हैं, और ये काम मैं अपने शो बिला तकल्ब में मुसलसल करता रहूंगा, आज की बात्चीत देखने और सुनने का बहुत शुक्रिया, हम भी पाकिस्तानी हैं, इधर हमारा हकूक, हमारा इज़त, आवरू का पूरे पाकिस्तान को मिलकर साथ देना चाहिए, प्राणो का वन्धन, प्रिदयकातू स्वंधन, सासों की वीना, परमका अभिनन्धन, प्राणो का वन्धन, प्रिदयकातू स्वंधन, सासों की वीना, परमका अभिनन्धन, निर्दोश तेरा स्तित्व रहे, स्थाई तेरा स्तित्व रहे, क्या करूं, कैसे करूं, तुझे लेके कहीं खो जाऊं। तेरा चल जहां आबाद रहे, वो धरती कहां सेलाऊं। प्राणो का वन्धन। तुझे करूं, तुझे की खोङ तो क्यूं उसकी कीमत भरे मेरी लाली मेरी बेटी मैक के सौनी के कराची से गवा हुई है यहां कराची से डिफेंस के लाइके से तो क्यूं उसकी कीमत भरे मेरी लाली क्या था उसमें दोश क्या उसका कुसूर क्यूं लेकर गए हो उसे घर से दूँ इस बेवसी के भारतले क्या जिन्ता दफन हो जाऊं तेरा चल जहां आबाद रहे वो धर्ती कहां से लाऊं वो धर्ती कहां से लाऊं नानो का बंधन कहां के नवराते कहां के दिवाली अगर काफरों से तालुक जरूरी भी है ना तो बस इतने ही है जैसे लैटरीन के अंदर जाना मजबूरी है वहशत की वेदी पेरंजिश है पाली मौत है जुटकारा यहां हर जुल्म हुआ है गवारा यहां जुल्मों पे खड़े इस आलम के उस पार कैसे जाऊं तेरा आचल जहां आबाद रहे वो धरती कहां से लाऊं वो धरती कहां से लाऊं प्राणों का वंधन अगर आप इसलाम को बूल नहीं करोंगे ते आपके पापा और आपके बाई को तोनको बूलियों मार दोगा कर उसको जबर्दस्ती इसलाम भी को बूल कर दिया क्या हुआ उनवादों का सद्गुरूं का अबतारों का तुने तो हमको वचन दिया था धर्म और सत्य निवाने का आदेख लुटे बैठे है हम हर सास सास घुटे है हम जस्ट बिकाज अव रिलिजियन उनको महां से खद्रड़ा जाता है उनका जीना दूसकर किया जाता है जो पॉपलेशन विभाजन के समय 35 परसंट थी जो पॉपलेशना 7 परसंट हो गई उनके लिए तो जगा बची नहीं हैं तो वो अगर हिंदुस्तान में आते हैं जो बारतमा की जय बोलते हैं मानेवर हमने कहा था पड़िस्वी पड़ोसी देशों के प्रताडिक धार्मिक अल्प संक्यों के संग्दक्षन के लिए सिटीजन सिर्फ एमेंडमेंट बिल जिसको सीएबी के पॉपिलर नाम से ज पार निकल जाओं अब हात बड़ा इस दावानल से मैं भी तो मुक्ती पाओं मैं भी तो मुक्ती पाओं प्रानों कवंधन रिदयकातू स्वंधन सासों की वीदा यह वीडियो आपने देखा इस वीडियो में वो एक ऐसे करब को ब्यान करते हैं जो करब लफजों में बयान होने के काबल ही नहीं लेकिन डॉक्टर हुमिंद्रा जी जिस तरह इसको बयान करते हैं वो हमें कमसकम उस ग्रेव सूरतेहाल को समयने में किसी हद तक मदद देता है इस वीडियो में उन्होंने जो एक डॉक्टर ही की सूरतेहाल है वो भी डॉक्टर हुमिंद्रा जी अपने कामों से अपने दुख बरे गीतों से ये कहानी ये एसास जगाते रहें यूट्यूब पर टैग टीवी का चैनल सबस्क्राइब कीजिए और नोटिफकेशन का बटन भी दबाएं किसी किसम का चैलेंजिंग जमाना हो टैग टीवी अपने व्यूज और न्यूज लाने में देर नहीं करता आपका तावन भी हमें चाहिए टैग टीवी को अगर आप स्पॉंसर्स कर सकें आप इश्टहार दे सकें तब भी हम आपके बहुत शुकर गुजार होंगे आपके